हेलो एवरीवन, आज हम हाजिर हैं आपके सामने golf equipment के बारे में बात करने के लिए। जैसा कि हमने अपनी पिछली वीडियो में आपको बताया था कि हम आपको golf की equipment के बारे में बताएंगे। पिछली वीडियो में बाय the way हम आपको बता चुके हैं कि golf कैसे खेला जाता है और उसकी scoring कैसे होती है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है golf की equipment के बारे में। golf की जो equipment होती है इस इनको golf clubs कहते हैं। जैसे हॉकी में एक स्टिक होती है, क्रिकेट में बैट होता है, इसी तरह golf में जो स्टिक्स इस्तेमाल होती हैं इनको golf clubs कहा जाता है। तो ये जो आप एक golf की स्टिक देख रहे हैं इसे हम कहेंगे एक golf क्लब है ये। तो जब आप golf खेल रहे हों और आपसे कोई कहे कि golf क्लब दे दीजिए तो ये एक क्लब होगा। ओके, तो golf क्लब इतने सारे क्यों होते हैं? आ, आप देख रहे हैं बहुत सारे golf clubs मेरी टेबल पे इस वक्त पड़े हैं। golf क्लब इसलिए होते हैं कि इसकी मिसाल ऐसे समझ लीजिए कि क्रिकेट में आप एक स्ट्रेट ड्राइव खेलते हैं और कवर शॉट खेलते हैं, आप लेग पे शॉट खेलते हैं, लेकिन golf में आप एक ही तरीके से शॉट खेलते हैं, जिससे आप समझ लीजिए कि स्ट्रेट ड्राइव जैसे क्रिकेट में होती है वो होती है। तो जब आप एक ही शॉट खेल रहे हैं और उस एक शॉट से आपको डिफरेंट डिस्टेंसेस पे शॉट खेलना है तो आप क्या करेंगे? या तो आप अपने जो शॉट है उसके पेस को कम ज़्यादा करेंगे या आप ज़्यादा ज़ोर से मारेंगे। लेकिन उस प्रॉब्लम को मैनेज करने के लिए golf में मुख्तलिफ़ किस्म के clubs यूज़ किए जाते हैं। तो golf का जो शॉट है, जिसे मैं स्ट्रेट ड्राइव कह रहा हूँ यहाँ पे क्रिकेट की, उसको golf स्विंग कहा जाता है। यानी golf का जो शॉट है वो golf स्विंग कहलाती है। आपकी जितनी अच्छी स्विंग होगी उतना अच्छा आप शॉट खेल सकेंगे। अब एक ही पावर, एक ही फोर्स से आप जो शॉट खेल रहे हैं तो वो डिफरेंट डिस्टेंसेस पे या डिफरेंट ट्रेजेक्ट्री पे हवा में कैसे जाएगा, उसको एक्सप्लेन करने के लिए हमें सीखना पड़ेगा कि golf की जो equipment है वो किस तरह काम करती है। golf में चार किस्म के मेजर clubs होते हैं और जो चार किस्म के होते हैं या चार टाइप्स के clubs होते हैं उनको मैं सबसे पहले आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो सबसे पहले ये सबसे बड़ा क्लब है, इसका हेड आप देख सकते हैं इतना बड़ा है, इसका क्लब फेस इतना बड़ा है और इसकी लेंथ तकरीबन 42-43 इंचेस है। ये क्लब आपने देख लिया। उसके बाद ये क्लब है, इसका भी हेड बड़ा है, इसका उतना बड़ा नहीं है, इससे थोड़ा छोटा है, लेकिन इसकी भी लेंथ ज़्यादा है।
और एक ये क्लब है, इसका भी हेड बड़ा है और इस तरह से। तो ये जो बड़े हेड्स होते हैं, इन्हें हम golf की ज़बान में woods कहते हैं। तो हमारे पास woods हो गई। उसके बाद जो इस शेप के clubs होते हैं, जैसे आप ये देख रहे हैं, क्योंकि इसका जो क्लब हेड है वो आयरन का है तो इसलिए हम इसे आयरन कहते हैं। आयरन में ही सबसे जो छोटे clubs होते हैं, ये तीन क्लब, इन्हें हम wedges कहते हैं। और उसके बाद जो बॉल हमारी ग्रीन पे आती है, उसको रोल करना होता है तो उसके लिए हम ये putter यूज़ करते हैं। ये बिल्कुल फ्लैट फेस होता है। तो ये चार किस्म के क्लब हमने एक्सप्लेन कर दिए। woods, irons, wedges और putter. अब जैसे मैंने आपको ये एक्सप्लेन कर दिया कि ये woods हैं, ये irons हैं, ये wedges हैं और ये putter है। अगर इन clubs को आप देखेंगे तो ये एक्चुअली में वुड नहीं है, ये मेटल ही है। इसमें कार्बन फाइबर भी होता है, इसमें स्टील भी होता है, डिफरेंट किस्म के मटेरियल होते हैं। इन बड़े हेड वाले clubs को वुड क्यों कहते हैं? उनको वुड इसलिए कहते हैं कि ये मेरे पास clubs हैं जो आज से कोई 40-50 साल पुराने clubs हैं। इनके जो ये हेड्स होते थे ये वुड के होते थे। तो ये मेरे पास थ्री वुड है पुराने ज़माने का और ये मेरे पास वन वुड है पुराने ज़माने का। तो आप ये देख सकते हैं कि, कि इनका जो क्लब हेड है वो वुड का बना हुआ है, इसलिए ये वुड कहलाते थे। और उसके बाद ये टेक्नोलॉजी ट्रांसफॉर्म हो गई मेटल में। उसके बावजूद भी ज़ाहिर है कि एक नाम पड़ चुका था तो आज तक इनको woods ही कहा जाता है। ये क्लब तकरीबन 50 साल पुराने हैं। ये वन वुड है और ये भी एक नए दौर का वन वुड है। आप इन दोनों का साइज़ और शेप देख सकते हैं कि over a period of time कितनी तब्दीली आ चुकी है। ठीक है। सो ये जो वन वुड है, जैसे मैंने आपको बताया, तो इसका एक नंबर है वन वुड। ये सबसे बड़ा क्लब होता है, इससे बड़ा और कोई क्लब नहीं होता। और इसको हम आज नए दौर में driver भी कहते हैं, तो golf driver कहलाता है। इसी कैटेगरी में पहले टू वुड भी होती थी, उसके बाद थ्री वुड होती थी। आजकल टू वुड इतना यूज़ नहीं होता, तो थ्री वुड यूज़ होता है। तो ये जो मेरे पास है ये थ्री वुड है। तो आपके पास वन वुड है, उसके बाद थ्री वुड है, और मेरे पास एक और क्लब है ये, जिसे हम रेस्क्यू क्लब कहते हैं। तो ये भी वुड की कैटेगरी में ही आता है।
मॉडर्न दौर में उसके बाद irons शुरू होती हैं। Irons three iron, four iron, five iron, six iron, seven iron, eight iron और नाइन आयरन होती हैं। तो ये जो थ्री टू नाइन आयरन है, ये डिफरेंट डिस्टेंसेस के लिए यूज़ होती हैं। आयरन का शेप ये होता है, जैसे आपने देखा इसका हेड पतला होता है, उस तरह से हैवी नहीं होता, और इसकी शाफ्ट भी जो हमारे दूसरे क्लब हैं उसके मुकाबले में छोटी होती है। अब सबसे बड़ा क्लब ये है golf में, और सबसे छोटा क्लब ये putter कहलाता है। इसके बीच में तमाम के तमाम क्लब आते हैं, और ये क्यों होते हैं ये अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ। ये इसलिए अलग होते हैं कि इनकी लॉफ्ट यानी इनका जो एंगल है वो डिफरेंट होता है। इसकी मिसाल मैं ऐसे दे देता हूँ कि अगर ये एक मेरे पास driver है जिसकी लॉफ्ट 10 डिग्रीज़ है जो मेरे पास है, इनफैक्ट 10.5 डिग्रीज़ का ये driver है, ठीक है, तो इसकी जो लॉफ्ट है 10.5 डिग्री है। तो जितनी डिग्री कम होगी उतनी बॉल हवा में कम जाएगी और दूर तक जाएगी। अब इसके मुकाबले में एक्सट्रीम एग्जाम्पल हम ले लेते हैं जो 60 डिग्री वेज है। तो ये हमने बताया आपको कि ये 10 डिग्री है, और जो इसके बाद सबसे ज़्यादा लॉफ्ट वाला क्लब है हमारे पास वो है 60 डिग्री लॉब वेज। तो अब आप इसको देखेंगे तो इसकी जो लॉफ्ट है वो 60 डिग्री है, यानी 10 डिग्री कम होता है और 60 डिग्री ज़्यादा होता है। और जितने भी क्लब हैं वो इसके और इसके दरमियान में है, यानी 10 डिग्री और 60 डिग्री के दरमियान में। डिफरेंट clubs की डिफरेंट लॉफ्ट दी गई है। जितनी लॉफ्ट ज़्यादा होगी उतनी ही शाफ्ट कम होती जाएगी, यानी जितनी लॉफ्ट ज़्यादा होगी, ज़ाहिर है ये आप देख रहे हैं कि ऐसे है, तो जब आप इससे शॉट मारेंगे तो बॉल हवा में जाएगी ऊपर और करीब जाके गिर जाएगी, ठीक है। और जितनी लॉफ्ट कम होगी, जैसे कि ये driver है तो इसमें बॉल फ्लैट जाएगी लेकिन बहुत दूर तक जाएगी। इनके मारने का तरीका सबका एक ही होता है, जैसे जिसे हम स्विंग कहते हैं। तो अब मैं आपको इन गोल्फ क्लब के डिस्टेंसेस के बारे में बता देता हूँ। मैं एक एवरेज गोल्फर हूँ, तो मैं अपने हिसाब से ये डिस्टेंसेस बता रहा हूँ। जितने अच्छे प्लेयर्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा डिस्टेंस मार सकते हैं इन्हीं क्लब से। तो मेरा जो ये driver है जो 10 डिग्रीज़ है, इससे मैं तकरीबन 240 टू 270 यार्ड्स की ड्राइव मार सकता हूँ, डिपेंडिंग ऑन दी विंड। यानी अगर हवा सामने से आ रही है तो मेरी बॉल करीब ही गिर जाएगी, और हवा अगर पीछे से है तो वो उसको दूर तक डिस्टेंस तक ले जाएगी। तो हवा को देखकर हम शॉट खेलते हैं कि हम जो हमारा डिस्टेंस है वो कितना होगा।
तो अब ये जो clubs हैं उसकी लॉफ्ट हमने आपको बता दी, अब हम इसके ग्रूव्स आपको बता देते हैं। एक तो ये आप बॉल देख लीजिए golf की, इसमें ये डिम्पल्स होते हैं, ठीक है, इसकी क्या रीज़न है। और हर गोल्फ क्लब आप जो देखेंगे उसमें ये मार्क्स होते हैं, इस तरीके से ये लाइनें लगी होती हैं। तो ये डिम्पल्स और ये ग्रूव्स इसलिए होते हैं कि जब आपकी बॉल क्लब को टच करेगी तो उसके अंदर स्पिन आ जाएगी और वो बॉल घूमना शुरू कर देगी। जब वो बॉल घूमेगी तो उस दो तरह से घूम सकती है, एक तो फॉरवर्ड घूम सकती है और एक रिवर्स घूम सकती है। अगर ये फॉरवर्ड घूम रही है तो जहाँ गिरेगी वहाँ से ये और आगे चली जाएगी, और अगर ये रिवर्स घूम रही है तो जहाँ गिरेगी वहाँ या तो रुक जाएगी या वापस पीछे आ जाएगी। इसको शॉट कंट्रोल करना कहते हैं, ठीक है। golfball का जो साइज़ होता है ये मेरे हाथ के हिसाब से आप देख लीजिए, ये पिंग पोंग की जो साइज़ है बॉल का तकरीबन उतने ही साइज़ की है, लेकिन ये बहुत हार्ड होती है। वैसे दिखने में हार्ड होती है, लेकिन जब इस पर इम्पैक्ट आता है तो इसमें इलास्टिसिटी होती है, जो ये बॉल कंप्रेस होके और दोबारा ओपन होती है, तो उसकी वजह से डिस्टेंस आपको ज़्यादा मिलता है, ठीक। इसी तरह जब आप पटिंग सरफेस पे आ जाते हैं, जो बिल्कुल स्मूथ एरिया होता है, जहाँ पे होल बना होता है, जो हमने पिछली वीडियो में भी दिखाया था, तो वहाँ पे हम ये putter यूज़ करते हैं। ये putter जो इसका स्ट्रोक सारे आयरन के स्ट्रोक से मुख्तलिफ होता है, यानी वहाँ तो आप स्विंग यूज़ कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे आप पेंडुलम की तरह इसको यूज़ करते हैं, ठीक।
उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अब हम आपको एक्सप्लेन कर चुके हैं कि golf कैसे खेला जाता है, उसकी scoring कैसे होती है और उसमें कौन सी equipment यूज़ होती है। अगली वीडियो में इंशाअल्लाह हम आपको golf course पर लेके चलेंगे, जहाँ पे हम आपको बताएंगे कि golf course की फॉर्मेशन कैसे होती है और इन सारी equipment का इस्तेमाल कैसे और कहाँ-कहाँ होता है। अगर आपको ये सीरीज़ देखनी है तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें। Thank you so much and.